हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है BEST IN MARKET के एक और नए वीडियो पे। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो याद से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आज की दो वीडियोस आ चुकी हैं, उन्हें भी एक बार ज़रूर से देख लीजिएगा। अब दोस्तों, हम लोग आज की इस वीडियो में कवर करने वाले हैं टाटा मोटर्स को। उससे पहले हम लोग डाउ जोन्स पर नज़र डाल लेते हैं। डाउ जोन्स में बिल्कुल भूकंप आ रखा है, ढाई परसेंट का गिरावट आपको डाउ जोन्स में देखने को मिल रहा है। तो इसलिए कल के दिन भी निफ्टी में आपको ऑलमोस्ट दो परसेंट की करेक्शन देखने को मिल सकता है। तो इसलिए अगर आप निफ्टी में ट्रेड लेते हैं तो मैंने ऑलरेडी निफ्टी से रिलेटेड भी एक वीडियो बना दी है, तो उसके बेसिस पे आप ट्रेड ले सकते हो। अब टाटा मोटर्स के ऊपर डिस्कशन करने से पहले हम लोग सबसे पहले टाटा मोटर के एडीआर को देख लेते हैं, जो कि यूएस स्टॉक में लिस्टेड है। आज के दिन आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा करीब करीब साढ़े सात परसेंट का गिरावट देखने को मिल रहा है। ऑलमोस्ट सेवन पॉइंट फाइव परसेंट का गिरावट टाटा मोटर्स के एडीआर में आपको देखने को मिल रहा है। इसका क्लियर सा संकेत ये है कि आपको टाटा मोटर्स का एडीआर क्रैश होते हुए देखने को मिल रहा है। तो अब हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये निकल के आती है कि टाटा मोटर्स का जो एडीआर का स्टॉक है वो आपको क्यों गिरता हुआ देखने को मिल रहा है। एक्चुअली दोस्तों, चाइना में जो लॉकडाउन लग रहा है उसकी वजह से टाटा की जो सेल्स है उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ने वाला है और इसी वजह से टाटा मोटर्स आज के दिन आपको गिरते हुए देखने को मिला और कल के दिन भी आपको टाटा मोटर्स में गिरावट देखने को मिल सकती है। आप क्लियरली न्यूज़ में देख सकते हो, कोविड की वजह से जो चाइना में लॉकडाउन लग रहे हैं उसकी वजह से जो टाटा मोटर्स के डीलरशिप हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ने वाला है और इवन जो टाटा मोटर्स का प्रोडक्शन है उसमें भी हॉट लगता हुआ देखने को मिल सकता है। तो इस वजह से चार्ट्स पर क्या सीन बन रहा है, अब फटाफट से हम लोग उसको डिस्कस कर लेते हैं। टाटा मोटर्स का चार्ट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चार्ट है। आज के दिन भी अगर आप देखोगे तो ऑलमोस्ट पाँच परसेंट की गिरावट आपको इस स्टॉक में देखने को मिली है और आप में से भी कई लोग इस स्टॉक को होल्ड करके चल रहे हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो चीज़ आपको इस वीडियो में ना समझ में आए आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हो। अब यहाँ पर आपको एक ब्लू कलर की लाइन मार्क की हुई दिख रही होगी और मैं पहले ही आपको बता दूं कि ये है जो लेवल, ये बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, ये है थ्री सिक्सटी रुपीज़ का। अब ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट क्यों है और इस पे मैंने आपको पहले भी ये कहा था कि यहाँ पर आपको बाय करके चलना है, वो मैं अभी भी आपके लिए सेम ही रखूँगा। अगर आपको ये स्टॉक यहाँ पर देखने को मिलता है थ्री सिक्सटी रुपीज़ पे, तब आप इस स्टॉक को बाय करके चल सकते हो। उसके पीछे का भी रीज़न मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले हम लोग इस ट्रेंड लाइन को डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर आप देखो, इस ट्रेंड लाइन के ऊपर स्टॉक ने एक बार सपोर्ट लिया, यहाँ पर दो बार सपोर्ट लिया और तीसरी बार सपोर्ट ले सकता है स्टॉक इसी ट्रेंड लाइन के ऊपर। तो हो सकता है कि ये जो लेवल हम लोग को देखने को मिले वो थ्री सिक्सटी रुपीज़ का ही देखने को मिले और यहाँ से हम लोग फिर से एक बाउंस बैक दिखाने की कोशिश कर सकते हैं। अब यहाँ पर क्या करना है, अभी के समय में स्टॉक आपको थ्री नाइन्टी थ्री रुपीज़ पर ट्रेड करते हुए देखने को मिल रहा है। तो क्या हमें वेट करना चाहिए? जी हाँ, अगर आपने नीचे के पोजीशन पर एंट्री बनाई हुई है तो आप ये जो थ्री सिक्सटी रुपीज़ का लेवल है यहाँ पर एवरेज करने के बारे में प्लान कर सकते हो। और जिन लोगों ने अभी एंट्री नहीं बनाई है टाटा मोटर्स में, वो थ्री सिक्सटी रुपीज़ पे अपना फर्स्ट इंस्टॉलमेंट लगा सकते हो। अब थ्री सिक्सटी रुपीज़ का ये जो लेवल है ये क्यों इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये मैं आपके साथ और शेयर कर देता हूँ, लेकिन उससे पहले चार्ट को थोड़ा सा मेरे को जूम आउट करना पड़ेगा।
अब अगर हम लोग पीछे जा करके देखते हैं तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो कि थ्री सिक्सटी रुपीज़ का जो लेवल है, यहाँ पर स्टॉक ने मल्टीपल टाइम्स रेजिस्टेंस लिया था। यहाँ पर एक बार, यहाँ पर दो बार, तीन बार और यहाँ पर चार बार। तो ऑलमोस्ट फोर टाइम्स यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया था और उसके बाद जब स्टॉक अपने इस रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक किया था, तब आप इसमें देख सकते हो कि सीधे सीधे आपको ये स्टॉक यहाँ से पाँच सौ छत्तीस रुपये के लेवल पर जाते हुए देखने को मिला था और इसी तरह का रेजिस्टेंस पाँच सौ छत्तीस रुपये पे भी आपने काफ़ी बार देख लिया है। अगर हम पाँच सौ छत्तीस रुपये के लेवल की बात करें तो एग्जैक्टली सेम टाइप का पैटर्न पाँच सौ छत्तीस रुपये पे भी फॉलो हो रहा है। तो आज नहीं तो कल जब भी पाँच सौ छत्तीस रुपये का लेवल अगर टाटा मोटर्स का स्टॉक ब्रेक करेगा तो आपको फिर से इसी तरह की शानदार रैली देखने को मिलेगी और ऑलमोस्ट आपको ये स्टॉक नौ सौ रुपये के टारगेट को हिट करते हुए देखने को मिल जाएगा। लेकिन अभी इतने दूर के टारगेट की बात हम लोग नहीं करते हैं। अभी के समय में न्यूज़ के बेसिस पे जो स्टॉक में गिरावट देखने को मिल रही है उसके ऊपर हम लोग फोकस करते हैं। तो न्यूज़ के बेसिस पे तेज़ी और मंदी शॉर्ट टर्म की होती है, ये फिर से आपको मैं बता दूं, बहुत अच्छा मौका मिल सकता है आपको टाटा मोटर्स में एंट्री बनाने का और ये जो अच्छा मौका मिलेगा ये आपको थ्री सिक्सटी रुपीज़ के लेवल पर मिलना स्टार्ट हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर क्या स्ट्रैटेजी अपनानी है ये समझ के चलिए। तो जो हमारा बेस्ट बाइंग लेवल होगा या एंट्री लेवल होगा इस स्टॉक के अंदर वो होने वाला है थ्री हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़ के पास में। जिन लोगों ने भी एंट्री नहीं बनाई है बना सकते हैं थ्री सिक्सटी रुपीज़ पे। इसके बाद आप समझने की कोशिश करो, थ्री सिक्सटी रुपीज़ से आपको अगर स्विंग के बेसिस पे इस स्टॉक में एंट्री लेनी है तो आपको एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा। स्टॉप लॉस कहाँ का? थ्री फोर्टी टू रुपीज़ का, तीन सौ बयालीस रुपये का आप स्टॉप लॉस डाल करके चल सकते हो। और ये चीज़ ये ध्यान रखना यहाँ पर, ये जो एंट्री मैं आपको बता रहा हूँ ये किन लोगों के लिए है, जो लोग स्विंग के बेसिस पर एंट्री लेना चाहते हैं। लेकिन जो लोग लॉन्ग टर्म के पर्पज़ से इस स्टॉक को होल्ड करना चाहते हैं वो इस स्टॉप लॉस को मत लगाइएगा। आपको अगर लॉन्ग टर्म के पर्पज़ से या शॉर्ट टर्म के पर्पज़ से, यहाँ मैं लिख देता हूँ शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म के पर्पज़ से, शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म के पर्पज़ से अगर आप एंट्री बना रहे हो तो आपको इस स्टॉक को थोड़ा सा और डिप मिलने पर ऐड करना है। अब ये डिप कहाँ तक मिलेगी? अब ये देखो, पहला इंस्टॉलमेंट आपने कहाँ पर बाई किया? थ्री सिक्सटी रुपीज़ पे। सेकंड इंस्टॉलमेंट दोस्तों आप कहाँ पर लगाओगे? थ्री ट्वेंटी टू रुपीज़ पे, थ्री ट्वेंटी टू रुपीज़ पे। और इसके बाद अगर इससे भी नीचे स्टॉक आपको स्लिप होते हुए देखने को मिलता है तब आपको टू एट्टी फाइव रुपीज़ का वेट करना है। और टू एट्टी फाइव रुपीज़ अगर ये स्टॉक चला जाता है तो आपको सबसे बड़ी इंस्टॉलमेंट टू एट्टी फाइव रुपीज़ पर ही लगानी है। बहुत रेयर चांस होंगे टू एट्टी फाइव रुपीज़ तक ये स्टॉक स्लिप करे, लेकिन मार्केट इतना ज़्यादा वॉलेटाइल है, अगर एक वन गो में आपको टू एट्टी फाइव रुपीज़ पे टाटा मोटर्स जैसा स्टॉक मिल जाता है तो इससे बढ़िया बात कोई नहीं होगी। आई होप इस वीडियो में बताई गई चीज़ें आपको क्लियरली समझ में आ गई होंगी। आपको मैंने क्लियरली ये बता दिया है कि कहाँ पर आपको बाई करने के बारे में प्लान करना है और एवरेज करने के बारे में प्लान करना है। अगर आपका कोई डाउट है तो आप मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। अब यहाँ पर एक चीज़ और बची बच जाती है, वो है हमारा टारगेट। अब टारगेट के बारे में हम लोग बहुत ज़्यादा डिस्कशन नहीं करेंगे, ये केवल और केवल बेस्ट बाइंग लेवल है। अगर नीचे के लेवल्स पर आपको मिलते हैं तो आप एक्यूमुलेट कीजिए। एक इंपॉर्टेंट लेवल है वो है फाइव हंड्रेड थर्टी सिक्स रुपीज़ का। फाइव हंड्रेड थर्टी सिक्स रुपीज़ जिस दिन हम लोग क्रॉस करेंगे आपको नाइन हंड्रेड का टारगेट मैं लिख के दे रहा हूँ आपको देखने को मिल जाएगा।
इसके बाद हम लोग अभी के समय में नीचे के लेवल्स पर जब भी बाई करेंगे तो हम लोग के लिए जो टारगेट होगा वो करीब करीब साढ़े तीन सौ, तीन सौ साठ रुपये से लेकर के चार सौ, चार सौ पचास रुपये के बीच में देखने को मिल सकता है। इस रेंज के अंदर जब तक टाटा मोटर्स है तब तक आपको इसमें एक फास्ट मोमेंटम देखने को तो नहीं मिलेगा, आपको स्विंग ट्रेडिंग के पर्पज से ये स्टॉक देखने को मिल सकता है। मैं पर्सनली अपना व्यू बताऊं तो मुझे ये स्टॉक लॉन्ग टर्म के पर्पज से काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अगर आपका व्यू पाँच से छः साल का है तो आप इस स्टॉक को बिंदास होल्ड करके चल सकते हो और जितना नीचे स्टॉक मिले आप उतना ज़्यादा क्वांटिटी में बाय करके चल सकते हो। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलूंगा एक और ऐसी वीडियो लेकर के, तब तक के लिए धन्यवाद।